हेलो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं आज है सिया और राम की हल्दी और यहाँ पर हल्दी की सारे तैयारिया हो रही है चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है यहाँ पर कृष्णा और सुनम की पापा स्टेज सजा रहे हैं अले वाद देखो चेंगी आखिल काल आज माशी की हल्दी है मैं बहुत ही खुश हो है आज तो जाहिए आएगा घ्ल्द से खेलने क्यों देखो तो चरा कितना संदर सजाया है स्टेज को मुझे तो बहुत जबझा खुशी हो रहे है आले हां सुनन मुझे भी पता नहीं कि बहुत जबढ़ क्यों से रिकस करक E चलो भाई यहां का तो हो गया है अरे कृष्णा अरे कृष्णा भाई हो गया क्या वहां का जल्दी करो हमें और भी तैयारिया करनी है चलो चलो जल्दी करो अरे हाँ भाई साब इसे बांदू हाँ बस हो गया देखिए हो गया अरे वाह देखो तो जरा किता सुन्दर दिख रहा है ये स्टेज अले चिंकी चलो ना मासी को स्टेज पर लेकर आते हैं पत्या नहीं कहां पर रह गई है अरे हाँ भाई सोनम तुम्हारी मासी और होने वाले मौसा कहां पर हैं जल्दी लेकर आओ भाई और फिर यहाँ पर तभी श्याम भी आ जाता है हल्दी हल्दी अले चिंकी देखो तो अले वा श्याम तुम कितने प्यारे दिख रहे हो कितना क्योड दिख रहा है अले हाँ सोनम तुम सही कह रही हो श्याम तो बहुत ही प्यारा दिख रहा है देखो तो और फिर यहां पर सारे महमान आना शुरू हो जाते हैं और यहां पर चिंगी की मंमी भी आने लगती है अरे चलो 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 जाती हूँ कही में लेट तो नहीं हो गया अरे नहीं अरे वाह देखो तो क्या तैयारी की है चंदा और राधा ने बहुत ही अच्छा दिख रहा है चलो चलो जल्दी जल्दी अरे वाह कितनी अच्छी तैयारी है आईये आईये आंटी आईये बैठिये ब फंक्शन शुरू होने वाला है अरे सिया तुम कितना टाइम लगाती हो इतना टाइम नहीं लग जा जा रही हो तुम झार इडिक आप जाकर बैट जाओ यह पर यहां देकिन ये राम कहां पर है देखो तो जडरा अभी रामतों आया ही नहीं और सब मुझे ही डाट रहे हैं कि मैं कितना टाइम लगा रही हूं उस राम को तो कोई कुछ नहीं बोलता है अरे चलो राम जल्दी चलो देखो होने वाले दूरन पहले आगए और तुम्हें इतना टाइम लग रहा है अरे अम मैं क्या करूँ ठीक है मैं जा रहा हूं कहां पहाड टूटा जा रहा है हाँ हाँ जाओ जाओ जल्दी जाओ अरे वाँ सिया कितनी प्यारी दिख रही है अरे सिया तुम सच में बहुत ही सुन्दर दीख रही हो अरे सचमे राम तुम्हारा बहुती दो शुक्रिया अरे क्या दीदी आप वहाँ पर ऐसे क्यों बेठी हुई है चलिए ना हल्दी का फंक्शन शुरू करते हैं भाई उना टाइम हो जाएगा चलिए चलिए उठिए आप सब चलिए शुरू करते हैं आप सब तो ऐसे ही बेठे हुए है अरे हाँ रादा लेकिन सबसे पहले एक क्वारी लड़की हल्दी लगाना शुरू करेगी यहाँ पर कौन है क्वारी भाई शुरू करो जल्दी से अरे हाँ दीदी को तो सब कुछ पता है कौन है यहाँ पर कुवारी अरे यहाँ पर तो कोई भी कुवारी नहीं है हाँ हाँ सोनम सोनम चलो सोनम तुम शुरू करो अरे हाँ मैं तो कुवारी हूँ चलो चलो मैं हल्दी लगाने शुरू करती हूँ चलो आज तो पूरा में रंग दूँगी मोशा को और माशी को चलो जाती हूँ अले वा ये हल्दी कितना अच्छा है मैं भी लगाऊंगी हल्दी ठीक है तुम्हें शुरू करती हूँ अरे सोनम जादा मत लगाना तुम बहुत ही मस्तिक होरो ठीक है ना अले नहीं नहीं मस्तिक है अब आपने बोल तिया ह Beef आप जादा नहीं लगाऊंगी सबसे पहले मैं मोशा जी को लगाते हूँ आए मोशा जी आपको लगाती हूँ मैं अरे अरे सोनम बस करो बस करो अरे तुमने तो मेरी दाड़ी बना दी आप तो बहुती अच्छी दिख रहे हैं चलो यहाँ पर भी लगा देती हूँ ठोड़ा सा हाथ पर इस वाले और इस वाले अले वा मोशा जी देखना आपका चेहरा तो निखर आएगा चलिए माशी अब आपको लगा दी हूँ ठोड़ अचा यहाँ पर और ठोड़ अचा यहाँ पर अले वा माशी आप तो बहुती प्यारे दिखेंगी देख लेना अरे शुक्रिया सोनम तुम्हारा और यहाँ पर लगा दिया और यहाँ पर हो गया अब आप शब भी लगा दीजिए मेरा लगान्या हो गया है अरे हाँ सोनम तुमने बहुत ही अच्छा किया अच्छा राधा अब तुम जागर लगा दो दोनों को हल दी हाँ हाँ दीदी ना की और पूछ पूछ अरे वाँ चलो जाकर लगाती हूँ अखिरकार मेरे राम की शादी होने ही वाली है चलो मैंने जो कुछ सोचा था वो सब करूँगी येलो राम येलो येलो मज़ा आ रहा है ना अरे दीदी धीरे कीजिए धीरे इतना सारा क्यों लगा रही है अरे क्या मतलब इतना सारा क्यों लगा रही हूँ मैं तो लगाऊंगी यहाँ पर और थोड़ा यहाँ पर भी मैं बहुत ही अदव खुश हूँ राम मैंने जैसा सोचा था तुम्हारे शादी के बारे में सब वैसे ही हो रहा है अरे हाँ दीदी आप खुश है तो मैं भी खुश हूँ अरे तुम लोगों को शर्माने की जुरूत नहीं है आज तुम्हारा ही दिन है चलो मैं जाती हूँ आज यह दीदी आप भी लगा दीजिये अरे हाँ हाँ राधा में आई चलो जाती हूँ मैं भी लगा देती हूँ अच्छे से अरे दीदी मुझे थोड़ा कम ही लगाना ज्यादा मत लगाना वैसे मेरे मुँपर इतना सारा लगया है हाँ हाँ तुम बिना वैसे भी तुम्हें हल्दी की तो बहुत जरूरत है जब देखो तब केमिकल वाले प्रोड़क्स लगाती रहती हूँ लगाओ इसे अच्छे से देखना शादी की दिन तुम्हें चेहरा निखर उठेगा ठीक है मैंने लगा दिया है चलो जाती हूँ हाथ धुल लेती हूँ अच्छे से और यहाँ पर एक एक करके सभी सिया राम को हल्दी लगाने लगते है चलो भाई अब मैं भी लगा देती हूँ तुम दोनों की जोड़ी हमेशा सलामत रहे बहुत ही प्यारे बच्चे हो तुम दोनों चलो मैं जाती हूँ अच्छे ठीक है अब मैं लगा देती हूँ इन दोनों को अरे वाँ सिया राम की जोड़ी तो बहुत ही प्यारी है चलो लगा देती हूँ हल्दी अच्छे से इन दोनों को ये लो भाई तुम दोनों हमेशा एक दुसरे के साथ खुश रहना हरे हाँ आपका बहुती चदर शुक्रिया ठीक है ये बस हो गया ये लो और लगा लो और लगा लो अरे बस कीजिए बस कीजिए अरे भाई नेहा तुम क्या कर रही हो चलो जल्दी से हल्दी लगा दो दोनों को ओ हाँ मैं तो भूले गई देखो तो सबसे आखरी में बेही बची अरे क्या मम्मी आप बिना जिसे शोती रहती है चलिए जाए और धे शरब हल्दी लगा दीजिए अरे हाँ हाँ ये भी कोई बोलने वाली बात है चलो लगाते हो ये लो राम अच्छे से लगाओ हल्दी अरे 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 बस कीजिए दीदी बस कीजिए अरे ये लो सिया अब तुम्हारी बारे है ये लो ये लो हरे नहादीदी बस कीजिए तो आपने बहुत ही ज़ादा लगा दिया हाँ तो रोज रोज थोड़ी ना ये दिना दे हैं चलो तुम दोनों के पैरों में भी लगा देती हूँ किसी ने पैर पर लगाया ही नहीं ये लोग भी न और ये बस लगा दिया तुम दोनों हमेशा खुश रहना हरे हो गया क्या हलदी कर असम चलो चलो भाई अब तुम दोनों को नहाना भी है जल्दी करो हरे ये राम को तो देखो कैसे हलदी लगवा रहा है ये भी न और यहाँ पर श्याम भी हलदी लगानी के लिए आ जाता है हरे क्या श्याम भी हल्दी लगाएगा हल्दी हल्दी मामा मामा हल्दी मामी हल्दी हल्दी हरे श्याम भी न अच्छा दीदी हो गया क्या रसम अरे हाँ हाँ सिया हो ही गया सबने तो लगा दिया है आप जाओ नहा लो हाँ हाँ दीदी पहले मैं जाकर नहा लेती हूँ और ना ये राम चला जाएगा पहले चलो मैं जाती हूँ जल्दी से कितना सारा हल्दी लगा दिया चलो जाती हूँ और फिर यहाँ पर सिया जाने लगती है अरे सोनम की ममी तुम क्या करने जा रही हो नहीं नहीं अरे ऐसे कैसे ये लीजी ये लीजी वहाँ पर खड़े हो कि सब देख रहे थे ना ये लीजी अब आप भी लगाईए अरे अरे बस करो बस करो बस करो सोनम की ममी तुम भी न और लगाईए और लगाईए अंकल को मेरा मतलब भाई सहाब को देखना आप भी एकदम निखर उठेंगे अच्छा राम तुम तो रुको में तुमें बाद में बताती हूँ अरे क्या बताएंगे रुकिये रुकिये अरे नहीं नहीं मैं जा रहा हूँ मुधुलने के लिए अरे क्रिश्णा तुम क्यों इतने साफ सुतर दिख रहे हूँ ये लो ये लो अरे अरे चंदा जी क्या कर रहे हैं आप रहने दीजिए अरे का है भाई रुकिये रुकिये अरे ने ने मैं जा रहा हूँ चलो आखिर काट जाकर नहाती हूँ अच्छे से अरे वा चलो मेरी हल्दी तो हो गई है मैं बहुती दह खुश हूँ अब महंदी फिर उसके बाद शादी सब लोग भी बहुती खुश है तो मैं भी बहुत खुश हूँ चलो अब टाइम लगा कर अच्छे से नहाऊंगी और यहाँ पसिया नहाने लगती है अरे वा कितना मज़ा आ रहा है नहाने में अरे भाई सिया हो गया कि तुम्हारा नहाना आप राम को भी नहाना है जल्दी कर लो भाई अरे क्या दीदी फिर से चल दी मुझे नहाने दीजिये न अच्छे से अच्छा रुको मैं तुम्हारे उपर पानी डालती हूँ अच्छे से नहालो देखो तो हल्दी अभी भी कहीं कहीं लगी हुई है तुम भीना सिया कब बड़ी होगी तुम्हारा बच्पना तो अभी तक नहीं गया हरे दीदी आप बिना रुकिये मैं भी साफ करवा लेती हूँ दीदी आप दोनों का बहुत ही अदर शुक्रिया मैं बहुत ही खुश हूँ आप दोनों की वज़ा से अच्छा ठीक है मेरा हो गया है नहाना में चलती हूँ और यहां पसिया का नहाना हो जाता है राम तो बहुत ही गुस्से में होगा देख ले न अरे इस लड़कियों कितना टाइम लगता है नहाने में अरे हाँ हाँ सिया इतना ही टाइम लेकर नहाती है अच्छा राम जाओ अब तुम भी नहालो ठीक है न अरे हाँ हाँ दीदी क्यों रही ठीक है मैं जाकर नहालेता हूँ आप लोग जाईए अच्छा ठीक है मैं जा रहा हूँ नहाने आप सब जाईए यहां से चलो जाता हूँ अरे हाँ हाँ चलो चलते हैं अरे वा दीदी हल्दी तो हो गई, मैं बहुत ही दुखुश हूँ, हाँ राधा और मैं भी अब तो बस शादी का इंतिजार है, और यहां पर राम नहा रहा होता है, अरे वा कितना चलग रहा है, चलो नहा लेता हूँ अच्छे से, अरे वा नहा कर तो मज़ा ही आ गया, मेरा चहरा तो गलो करने लगा, चलो चलो जाता हूँ, अब तो मेरी हल्दी हो गई है, अब बस महंदी रह गई है, फिर उसके बार शादी, लगता है सिया के साथ मेरी जिंदेगी अच्छी ही होगी, चलो आगे देखेंगे, अच्छा ठीक है, चलो जाता हूँ, सब मेरा इंतज Thank you for watching.